हेलो एवरीवन, तो दोस्तों I think आप सभी LNMU BA part two English honours के स्टूडेंट्स होंगे और आप सभी का सेशन 2022 से 2025 होगा। दोस्तों फाइनली पार्ट टू का एग्ज़ाम डेट काफ़ी क्लोज आ गया है। आप सभी स्टूडेंट्स अब एक्टिव होकर के जोर शोर से तैयारी में लग जाइए। हमेशा पार्ट थर्ड एग्ज़ाम के बाद पार्ट टू का एग्ज़ाम होता है और अब पार्ट थर्ड का एग्ज़ाम लगभग खत्म हो चुका है। आप सभी का एग्ज़ाम पार्ट थर्ड के बाद हो जाएगा, इसीलिए बढ़िया से तैयारी में लग जाइए। पार्ट थर्ड में केवल और केवल अब जीईएस का पेपर रह गया है। अगले दो से तीन दिनों में जीईएस का एग्ज़ाम भी हो जाएगी और जैसे ही एग्ज़ाम हो जाएगी फिर आपका पेपर होगा। वैसे आप लोग देख रहे होंगे पार्ट टू एग्ज़ाम का सुगबुगाहट शुरू हो गई है। एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप का डेट भी रिलीज़ कर दिया गया है बोर्ड से। जैसे ही आपका फॉर्म फिलअप होगा उसके बाद एडमिट कार्ड आएगी और फिर आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। इसीलिए बढ़िया से तैयारी में लग जाइए। तीन डेट यहाँ पे बोर्ड की ओर से जारी किया गया है एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप को लेकर के। एक डेट है दस अप्रैल से लेकर के पच्चीस अप्रैल तक का, और ये डेट है अगर आप नॉर्मल अपना फॉर्म फिलअप करते हो तो यहाँ पे कर सकते हो। यहाँ पे LNMU के चार्ज के अलावा कोई भी चार्ज आपको नहीं एक्स्ट्रा पे करना होगा। अगर आप किसी कारणवश इस डेट में चूक जाते हो फिर भी आपके पास मौका है छब्बीस अप्रैल से तीस अप्रैल तक का, लेकिन यहाँ पे आपको तीस रुपया एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा विलम्ब शुल्क। और कोई और फॉर्म फिलअप करते वक्त कोई गड़बड़ी हो जाती है और अगर आप उसका एडिट करना चाहते हो तो एडिट भी कर सकते हो, और एडिट का डेट है आपका पाँच मई से लेकर के आठ मई तक का। तो यही तीन डेट बोर्ड की ओर से जारी किया गया है। बाद बाकी आप लोग कोशिश कीजिएगा दस अप्रैल से पच्चीस अप्रैल के बीच ही अपना फॉर्म फिलअप कर ले। उस वक्त आपका नेट भी काफ़ी अच्छा काम करता रहता है और आपको एक्स्ट्रा फी भी नहीं पे करना होगा। और हाँ, जैसे ही आप फॉर्म फिल कर लेना, तैयारी में जोर शोर से ज़रूर लग जाना, क्योंकि अब आपके पास पर्याप्त मात्रा में समय नहीं है। आपका एग्ज़ाम कभी भी हो सकता है फॉर्म फिलअप के बाद, कभी भी एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप हुआ, नोटिस जारी करेगा, वहाँ पे डेट मेंशन रहेगा, एडमिट कार्ड आएगी, आपका पेपर हो लिया जाएगा। और मैं हमेशा से कहता आ रहा हूँ पार्ट टू स्कोरिंग है, यहाँ पे मेहनत करोगे तो काफ़ी अच्छा मार्क्स आ जाएगा। पार्ट थर्ड में सिलेबस थोड़ा वास्ट है, चार चार ऑनर्स पेपर का तैयारी वहाँ पे करना होता है और वहाँ पे समय भी पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पाता, अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स वहाँ पे चूक जाते हैं। इसीलिए पार्ट टू में थोड़ा मेहनत कर लीजिए, कम समय बचा है फिर भी आपका अच्छा तैयारी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सिलेबस काफ़ी छोटा है। पेपर थर्ड में मात्र चार चैप्टर है, पेपर फोर में भी केवल और केवल चार सेक्शन ही है, तो आसानी से हो जाएगा। एक महीना डेढ़ महीना सफिशिएंट रहेगा, लेकिन मेहनत तो आपको बढ़िया से ज़रूर करना होगा। अगर आप सभी स्टूडेंट्स घर बैठे बढ़िया से तैयारी करना चाहते हो तो आप सभी स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़िए। मैं आपको दोनों ऑनर्स पेपर का बढ़िया से तैयारी करा दूंगा। आपको मार्केट से एक रुपये का भी कंटेंट नहीं लेना होगा। मैं आपको दोनों ऑनर्स पेपर का hand written note simple language में शेयर कर दूंगा और वो उतने इजी होंगे कि आप उसको आसानी से खुद से भी पढ़ करके समझ जाओगे। दोनों ऑनर्स पेपर का क्वेश्चन बैंक शेयर कर दूंगा। पिछले सात आठ सालों में जो क्वेश्चन पेपर आए हुए हैं पैटर्न को समझने के लिए मैं आपको शेयर कर दूंगा। दोनों ऑनर्स पेपर का जो ऑफिशियल सिलेबस है जो बोर्ड ने जारी किया है वो मैं आपको शेयर कर दूंगा। दोनों ऑनर्स पेपर से संबंधित जितने भी चैप्टर है, चैप्टर वाइज आसान भाषा में सिंपल लैंग्वेज में वीडियो जो मैं बनाया हूँ वो आपको शेयर कर दूंगा। इतना ही नहीं, आपके नंबर को एक पेड व्हाट्सअप ग्रुप में ऐड करूंगा। गर्ल्स का अलग ग्रुप है, बॉयज़ का अलग ग्रुप है, वहाँ पे एक्टिविटी चलेगी रेगुलर बेसिस पे। वहीं पे हर एक एक्टिविटी के साथ साथ आप अपना डाउट भी शेयर कर पाओगे। अगर आपका डाउट व्हाट्सअप से सॉर्ट आउट नहीं हुआ तो आप मुझे डायरेक्ट कॉल करोगे, मैं कॉल का समय बतला दूंगा और कॉल के माध्यम से मैं आपके डाउट को लूँगा। और हाँ, अगर यहाँ पे आप थोड़ा भी एक्टिव होकर के तैयारी कर दिए तो आपको बहुत अच्छा मार्क्स आ जाएगा। पार्ट टू में 90% टच करना बड़ी बात नहीं है। हर सेशन में हमारे बैच से अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स निकलते हैं। अगर पिछली बार जाओगे तो एक पेपर में था आपका 93 और एक पेपर में था 89, और ये हमेशा रहता है 90 क्रॉस हमेशा स्टूडेंट्स करते हैं, क्योंकि यहाँ पे सिलेबस छोटा है। अगर आपका हैंडराइटिंग अच्छा रहा, बढ़िया से पढ़ के जाओगे तो आप अच्छा मार्क्स जरूर ला लोगे। तो जो स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हो हमें व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है seven zero four eight nine two eight seven four six. इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, अपना सेशन और यूनिवर्सिटी का नाम मेंशन कर दीजिएगा। मैं आपके नंबर को पेड व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर लूँगा और अभी तक का जो भी कंटेंट है वो शेयर कर दूंगा और अपकमिंग जो है वो आपको ग्रुप में मिलती रहेगी। Thank you so much everyone.